यार एक बात बताओ, इन दोनों मोहतरमाओं में से कौन सी मोहतरमा China से है और कौन सी इंडिया से है? चलो थोड़ा इजी कर देता हूं। इन दोनों में से कौन सा सिख इंडियन सिख है और कौन सा पाकिस्तानी सिख है? इन दोनों में से कौन सी लड़की इंडियन तमिल है और कौन सी लड़की श्रीलंकन तमिल है? चलो एक और लास्ट, इन दोनों में से कौन सी इंडियन बंगाली है और कौन सी बांग्लादेशी बंगाली है? अगर आप लोगों को सारे के सारे आंसर्स पता है, बहुत ही अच्छी बात है, आप लोग एथनिसिटी को समझते हैं, आप लोग उस एरिया को समझते हैं, आपको इन चीजों की समझ है। और अगर आप लोगों को आंसर नहीं पता है, जो मैक्सिमम लोगों को आंसर नहीं पता होगा, वो एक रीजन है कि हम ऐसा सोचते हैं कि जो भी बंदा नॉर्थ इंडिया से है वो Chinese है। पर इसका मतलब ये नहीं हुआ कि मतलब आप लोगों में कुछ ना कुछ कमी है। मैं इस चीज़ के ऊपर थोड़ी सी और डिटेल में बहुत इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूं इस वीडियो में, तो प्लीज अगर हो सके तो पूरा वीडियो जरूर देखिएगा।
It's not a game. It's a rage.
Hello everyone, मैं हूं अखिल Paisa Waisa से। अगर आपको मेकिंग मनी ऑनलाइन या फिर पर्सनालिटी डेवलपमेंट रिलेटेड वीडियोस में इतना सा भी इंटरेस्ट है, सब्सक्राइब कर सकते हैं। वैसे तो मैं नॉर्मली ऑनलाइन आप पैसा कैसे कमा सकते हैं उस तरीके की वीडियोस बताता हूं, स्कैम से बचने के लिए वीडियोस बनाता हूं, पर आज ये चीज जब मैंने ये जो वीडियो था, जो मैंने दिनेश टॉक्स का वीडियो देखा, तो मुझे कहीं ना कहीं अच्छा नहीं लगा, क्योंकि रीजन मैं आपको बताता हूं। पहली चीज तो ये बताता हूं हुआ एक्चुअली में क्या। तो एक कोई यूट्यूबर है Paras Official नाम से या पारस गेमर नाम से, एग्जैक्ट नाम भूल गया मैं उनका। उन्होंने अपनी एक वीडियो में मेंशन किया कि Ninong Ering, जो कि एक arunachal pradesh के एमएलए हैं, जिन्होंने एक्चुअली में एक लेटर लिखा था हमारे प्राइम मिनिस्टर को कि जो नया गेम आ रहा है पबजी का नया वर्जन बैटल ग्राउंड इंडिया, वो कहीं ना कहीं is something very very same as PUBG, और वहां पे कंपनी के भी कुछ इशू हैं, तो उनका एक अपना कंसर्न था जो उन्होंने पीएम ऑफ इंडिया को लिखा था। पर यहां पे जो छोटे छोटे वो नहीं होते कि मतलब कहीं ना कहीं जो बुलबुले फटते हैं एकदम से, जिनको किसी चीज का ज्ञान भी नहीं होता है, जैसे कि Paras Official जैसे लोग, जिन्होंने पता है मुझे कि उनका जो मेन चैनल है वो है पबजी बेस, अच्छे खासे वीडियोस ऑलरेडी वैसे भी बना रहे थे, बैन हुआ नहीं हुआ उनसे उसके चैनल के वीडियोस पे कोई फर्क नहीं पड़ा, पर उनको कूद के कुछ ऐसा रिमार्क उन्होंने दिया जहां पे उन्होंने इन एमएलए को मेंशन किया कहीं ना कहीं, मतलब आपको racial discrimination किया, उनको मेंशन किया कि भाई वो Chinese जैसे दिखते हैं, arunachal pradesh के ऊपर काफ़ी सारी बातें करी, जो कि अगर आप चाहें तो दिनेश टॉक्स का जो वीडियो है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप जाके देख सकते हैं। तो ये जो चीज़ है इसको देखने के बाद में कहीं ना कहीं मुझे बहुत बुरा लगा, क्योंकि Northeast India से मेरा बहुत ही करीबी नाता है, काफ़ी सारे अच्छे अच्छे दोस्त रहे हैं, काफ़ी बार वहां पे गया हूं, इतने अमेजिंग लोग हैं, इतनी अमेजिंग जगह है। और जब कोई भी ऐसा समझता है कि North East India is not part of India, काफ़ी खून खौलता है। मुझे आज तक भी समझ में नहीं आया कि ऐसा एक्चुअली में क्यों है, पर यहाँ पे कुछ ऐसी बातें हैं जो मैं आप लोगों के साथ में करना चाहूंगा, जो आप लोगों को समझनी चाहिए। अगर हल्का सा भी सेंस लगता है तो वीडियो को शेयर जरूर करना। सबसे पहली चीज, हमेशा Northeast Indians को Chinese ही क्यों बोला जाता है? देखो, जो हमारी जान पहचान है ना China से, मतलब आप ये देखो कि हम स्टार्टिंग से ही Chinese फूड खाते आ रहे हैं, जो एक्चुअली में Chinese होता भी नहीं है, वो इंडियन फूड होता है जिसको Chinese का नाम दे दिया गया, पर हम Chinese खाना खाते आ रहे हैं। हमको काफ़ी सारे ऐसे प्रोडक्ट हम बचपन से बुढ़ापे तक यूज़ करते हैं जो मेड इन China होता है, हर चीज़ के पीछे मेड इन China लिखा होता है। तो हमारी जो जान पहचान है ना China से, वो इतनी ज़्यादा हो गई है कि हमें पता है कि जिस भी इंसान की आंखें छोटी है वो China से है।
अब जब हम लोगों को नॉर्थ ईस्ट इंडिया के बारे में पहले तो काफी लोगों को पता ही नहीं था, काफी लोगों को तो आज भी पूछा जाएगा कि जितने भी सेवन स्टेट्स हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया में उनके नाम बताइए, तो वो नहीं बता पाएंगे। दे वोंट इवन नो कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया एक्चुअली में नॉर्थ ईस्ट में है, उनको नहीं पता है। तो इस चीज का अगर हम बात करें तो जब भी वो लोग किसी भी ऐसे इंसान को देखते हैं जिसकी आंखें छोटी है, वो सिंपल सिंपल ये बोल देते हैं कि भाई वो तो Chinese है। अब अगर आप ये चीज समझेंगे तो आपको पता होगा कि एशियन कंट्रीज में because of a lot of genetic reasons ये जो आंखें हैं ये छोटी होती है। अगर आप बात करें China की, तो China जैसे बाकी और कंट्रीज है जहां के लोगों की आंखें भी समथिंग सिमिलर होती है। अब अगर जो इंसान अच्छे से पहचानता है उसको देख के पता लग जाएगा कि ये इंसान इंडोनेशिया का है, ये इंसान बर्मा का है, ये इंसान कंबोडिया का है, ये इंसान कोरिया का है, ये जापान का है, ये China का है। काफी सारी कंट्रीज है, पर सिंपल सिंपल इनको किस चीज से रिलेट किया जाता है? China से। I understand कि काफी सारे लोग जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया में रहते हैं, स्पेशली arunachal pradesh में रहते हैं, असम में रहते हैं और भी बाकी सारे स्टेट्स में रहते हैं, वो शायद काफी सालों पहले China से मूव होके आए होंगे, मतलब उनके एंसेस्टर्स के एंसेस्टर्स के एंसेस्टर्स। तो अगर वो आए होंगे तो उससे इस चीज का क्या सेंस होता है? Ultimately they are Indians now. अगर नॉर्थ ईस्ट इंडिया हम बोला जाता है तो आप इतना समझो कि नॉर्थ ईस्ट के बाद में इंडिया आता है। This is all about the direction, it is all about the region. अगर किसी भी कोने में कोई भी इंसान हो जाता है उससे चीजें नहीं बदलने वाली है। Indians will be Indians no matter what. और देखो भाई, अगर इंडियंस होने की बात हो ही रही है ना, तो मुझे लगता है कि North East Indians are more Indians than any of us, मतलब मुझसे भी ज्यादा इंडियन है वो लोग। क्यों? क्योंकि वो racial discrimination करते हुए कभी नहीं दिखते हैं। वो कभी भी ये नहीं बोलते कि भाई तू नॉर्थ से है, नॉर्थ वाले गाली देते हैं, या तू साउथ से है, साउथ वाले चावल खाते हैं, या फिर तू यहां से है तो यहां वाले ये करते हैं। क्योंकि उन लोगों को पता है racial discrimination का दर्द क्या होता है, since they have been going through it, मतलब कितने ही सालों से। दूसरी चीज, ये जो चीज है ना, ये सिर्फ कि जो नॉर्मल टटपूंजे से लोग हैं, ये सिर्फ इन लोगों तक ही सीमित नहीं होती है। अगर हम बात करें हमारे देश की मीडिया की भी, तो भी काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया की कवर नहीं होती है। अगर आप बात करें टेररिस्ट अटैक की, जो नॉर्मली होते रहते हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया में because of all the other issues, वहां पे उस चीज का कवरेज आपको नॉर्मली कहीं नहीं दिखता है। बात करें अगर कोई नेचुरल कैलामिटी होती है, बाढ़ आ जाए, अर्थक्वेक आ जाए, कुछ भी प्रॉब्लम हो जाए, उसका रेगुलर कवरेज आपको कहीं नजर नहीं आता है। बात करें वहां के लोगों की पर्सनल प्रॉब्लम्स की, उसके बारे में कभी बात नहीं की जाती है। और इनके अलावा ऐसी बहुत सारे इश्यूज हैं जिनके बारे में हमारे देश की मीडिया कवर भी नहीं करती है, क्योंकि उन्होंने भी ये समझा हुआ है कि North East India is not that important, और लोगों को वैसे भी उस चीज के बारे में जानने में मजा आएगा भी नहीं। और क्या आप लोगों को पता है कि इन्हीं इश्यूज की वजह से China कहीं ना कहीं ना फेक सिंपैथी दिखाकर काफी सारे जो स्टेट्स हैं, स्पेशली arunachal pradesh, उनको कहीं ना कहीं ना अपने साइड करने की कोशिश करता रहता है। देखो सिंपल सी बात यह है कि arunachal pradesh और other states in North East India are definitely part of India और वो हमेशा से रहने वाले हैं। अगर किसी भी पॉलिटिकल रीजन की वजह से, आप लोगों की बेवकूफी की वजह से अगर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, तो simple simple North East Indian जो हमारे भाई बहन है वहां पे जो रहते हैं, उन लोगों को ये सारी की सारी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है और किसी को नहीं। racial discrimination से चीजें खत्म तो करनी ही पड़ेगी, साथ में we need to understand it is India. अगर आप लोग वहां पे गए नहीं हो, एक बार जाके आओ, आपके इतनी बेवकूफी के बाद में भी आपको जितना प्यार वहां पे मिलेगा ना, तब भी आप देखना कि क्या होने वाला है। और तो देखो यार, मैं ना एक और सिंपल सी बात बोलना चाहूंगा कि देखो अभी हम लोग 2021 में हैं, अगर वो बात होती कि चलो आप लोगों ने कभी नॉर्थ ईस्ट इंडियन को देखा ही नहीं है, आपने तो जब भी देखा उनको ऐसा लगा आप लोगों को कि भाई ये तो China से आया। अभी 2021 की बात है, आप जिस भी शहर में रहते हैं, आप अपने शहर के किसी भी पार्लर में, अच्छे ब्यूटी पार्लर में जाइए, वहां पे देखिए आपको कोई ना कोई नॉर्थ ईस्ट से काम करता हुआ मिल जाएगा। किसी भी शॉप में जाइए, किसी भी रेस्टोरेंट में जाइए, आपको हर जगह पे नॉर्थ ईस्ट इंडियंस दिखते रहेंगे, because they are also Indians and they are also making earning their livelihood. तो इतना अंडरस्टैंड करो यार कि वो लोग भी अपने ही लोग हैं। अगर आप कंट्री कंट्री में ऐसी चीज़ें करते रहोगे, बाकी इश्यूज होते रहेंगे। सेम इश्यूज होते हैं कई बार नॉर्थ और साउथ इंडिया में, जो भी काफ़ी अच्छा नहीं होता, पर इतने फ्रीक्वेंट नहीं होते हैं, क्योंकि Northeast Indians को तो नॉर्थ में जाओ, साउथ में जाओ, ईस्ट में जाओ, वेस्ट में जाओ, कहीं भी जाओ, उन लोगों को सेम प्रॉब्लम झेलने को मिलती है। एंड प्लीज़ अंडरस्टैंड, ऐसा बंद करना पड़ेगा। अगर आप लोग इतने बेवकूफ़ हैं कि आप अपने थॉट्स को अपने तक नहीं रख सकते हैं, अगर आपकी सोच गंदी भी है तो कोशिश करो कि किसी और को पहले बोलो कि भाई तुझे क्या लगता है मैं अपने यूट्यूब वीडियो में डाल दूं, पूछो एक बार, सजेशन ले लो, क्योंकि गर्म खून हर किसी का है, बोलने में हर कोई कुछ भी बोल सकता है, पर सोच के बोलना इज द की। तो प्लीज़ अंडरस्टैंड कि ऐसी चीज़ें आगे से प्लीज़ मत करिए। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर ऐसे सोच भी है आपकी, अपने तक ही रखिए, मुंह बंद रखिए, ताकि जो आपकी उल्टियां हैं वो किसी और के ऊपर नहीं गिरेंगे उसके छींटे। तो प्लीज़ अंडरस्टैंड दिस थिंग। अगर हल्का सा भी इसमें सेंस लगता है तो बस इतना कर लेना कि North East India is also part of India and please understand this. बाकी इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep hustling.